फ्रेंड्स welcome back. इस वीडियो में हम लोग टाटा मोटर स्टॉक का बात करेंगे और देखेंगे टाटा मोटर्स में हम लोग को फ्यूचर में क्या मोमेंटम देखने मिल सकता है, स्टॉक का सपोर्ट कहाँ पे और रेजिस्टेंस कहाँ पे। स्टॉक देखेंगे तो स्टॉक में आज के दिन क्लोजिंग है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी थ्री रुपीज़ के पास में। ये वीक स्टॉक के लिए कुछ खास नहीं रहा, ऊपर की तरफ से हम लोग को नीचे की तरफ एक करेक्शन देखने मिल रहा है। और स्टॉक देखेंगे तो एक रेंज में भी फंसा हुआ है, लगभग दो तीन महीने से स्टॉक कुछ खास ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखाया नहीं है, जो कि ऊपर की तरफ स्टॉक का एक रेंज है जो कि ऊपर की तरफ है लगभग छः सौ रुपया, छः सौ नब्बे रुपये का रेंज है और नीचे की तरफ एक रेंज है जो कि पाँच सौ नब्बे का। लगभग देखेंगे तो ये सौ रुपये के रेंज में स्टॉक ट्रेड कर रहा है और कुछ खास मोमेंटम हुआ नहीं है, एक रेंज में फंसा हुआ है। स्टॉक में प्रीवियसली मोमेंटम होना चालू हुआ था, जो कि लेवल था स्टॉक में, जो कि चार सौ रुपये के पास से एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ हम लोग को मोमेंटम देखने में आया था, जो कि स्टॉक साढ़े छः सौ तक गया था। वहां से स्टॉक ने कुछ खास मोमेंटम नहीं दिया, लगभग साइडवेज ही में फंसा हुआ। तो क्या स्टॉक यहाँ से नीचे की तरफ और हम लोग को करेक्शन देखने मिलेगा या फिर ऊपर की तरफ एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने मिलेगा। स्टॉक का एक सपोर्ट लेवल है जो कि स्टॉक में जो कि छह सौ रुपये का एक सपोर्ट लेवल है, जो कि अभी सपोर्ट लेवल थोड़ा दूर है क्योंकि स्टॉक का अभी का प्राइस चल रहा है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी थ्री रुपीज़। अगर स्टॉक अगर किसी ने लॉन्ग टर्म के हिसाब से बाई किया है तो छह सौ रुपये का एक स्टॉप लॉस लगा के चल सकता है। जब तक स्टॉक छह सौ रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है, स्टॉक में एक पॉजिटिव मोमेंटम कभी भी हो सकता है। ऊपर की तरफ एक रेजिस्टेंस लेवल है जो कि छह सौ नब्बे रुपये का। अगर स्टॉक में छह सौ नब्बे रुपये के ऊपर कोई भी एक वीकली चार्ट पे क्लोजिंग आता है तो हम लोग का पहला टारगेट होगा स्टॉक में आठ सौ रुपये का और दूसरा टारगेट होगा थाउजेंड रुपीज़ का, जो कि लॉन्ग टर्म का टारगेट होगा। स्टॉप लॉस लगा के चल सकते हैं जो कि छह सौ रुपये का है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको कोई दूसरा स्टॉक का एनालिसिस करा तो नीचे स्टॉक का नाम कमेंट करें।